शीष नवार हंत को सिधन को करूँ प्रणा उपाध्याय आचार्यका ले सुख कारीना सर्वसाधो और सरस्वती जिन मंदिर सुख कार आधिनाथ भगवान को मन मंदिर मे धार जै जै आधिनाथ जिन स्वामी तील कालती हूँ जग मे नामी वेश दिगंबर धार रहे हो करमों को तुम मार रहे हो हो सरवग बात सब जानों सारे दुनिया को पहचानों नगर अयोध्या जो कहलाए राजा ना भी राज बत लाए मरुदेवी माता के उदर से चैत्रवधी नामी को जन में तुमने जग को ग्यान सिखाया कर्म भूमी का दीज उपाया कल्प व्रेक्ष जब लगे बिछरने जनता आई दुखडा कहने सबका संशे तभी भगाया सूर्य चंद्र का ग्यान कराया खेती करना भी सिखलाया न्याय दंद आदिक समझाया तुमने राज किया नीती का सबक आप से जगने जीखा पुत्र आपका भरत बताया चक्रवती जग में कहलाया बाहु बली जो पुत्र तुमारे भरत से पहले मुक्ष सिधारे सुताप की दो बतलाई ब्राम्ही और सुंदरी कहाई उनको भी वित्या सिखलाई अक्षर और गिनती बतलाई एक दिन राज सभा के अंदर एक अपसरा नाच रही थी आयू उसकी बहुत अल्प थी इसलिए आगे नहीं नाची विले हो गया उसका सत्वर जट आया वे राग्य उमणकर बेटों को जट पास बुलाया राजपाथ सब में बटवाया छोड़ सभी जन जट संसारी वन जाने की करे तयारी राओ हजारों साथ सिदाए राजपाथ तजवन को धाए लेकिन जब तुमने तप गीना सबने अपना रस्ता गीना वेश दिगंबर तज थर सबने छाल आदिके कपडे पहने भूक प्यास से जब घब राए फल आदिक खा भूक मिटाए तीन सो त्रे सठ धर्म फेलाए जोब दुनिया में दिख लाए छे महिने तक ध्यान लगाए फिर भोजन करने को धाए भोजन विधी जाने नहीं कोई कैसे प्रभु का भोजन होई इसी तरह बस चलते चलते छे महिने भोजन बिन बीते नगर हस्तिना पुर में आये राजा सुम शयास बताये याद तभी पिछला भव आया तुमको फोर नहीं पड़ धाया रस गन्ने का तुमने पाया दुनिया को उपदेश सुनाया तब करके वल ज्यान को पाया मोक्ष गए सब जग हर शाया अतिशय युक्त तुम्हारा मंदिल चांद खेले भवरे के अंदर उसका यह अतिशय बतलाया कष्ट कलेश का होए सफाया मान तुंग पर दया दिखाई जंजी ने सब काट गिराई राज सभा में मान बढ़ाया जैन धर्म जग में फैलाया मुझ पर भी महिमा दिखलाओ कष्ट भक्त का दूर भगाओ पाठ करे चालीस दिन नित चालीस ही बार चांद खेडी में आयके खेवे धूप अपार जन्म दरित्री हो एजो हो एक उबेर समान नाम वंश जग में चले जिनके नहीं संतान झालीस